असलाम आलेकुम बेबी इन न्यूज में आपका अस्तिक्बाल है मैं हूं सानिया न्यूज की शिरुवात करते हैं हेड्लाइन से वाशिंग पाउडर और रिफाइंड ओयल से दूद बनाने वाली फैक्टरी का परदा फाश फैक्टरी मालिक किरफ़तार डिजिटल आलाग की तलाशी और जबती के मामले पर सापियों की अरजी सुप्रीम कोर्ट ने जारी किया नोटिस गुजरात हुकुमत का सुप्रीम कोर्ट में हल अपनावा बिल्खी इस बानों के मुजर्मों को उनके अच्छे सुलूक की वज़े से माफी दी गई और अब खबरों की तफसीर जमात इसलाम हिंद और अनसार चारिटेबल ट्रस्ट की जानिब से सीरत नबी सलिल्लाहु अलिह वालिह वालिह विसल्म का प्रोग्राम जखरिया फंक्शन हौल में निकाद किया गया दो इसमी जमात इसलाम हिंद तेलंगाना के सरदार हमीद मुहम्मद खार ने प्रोग्राम की सदारत की और महमाने खुसूसी की हैसिसे नाइब सदर जमात इसलाम हिंद आमीन अलहसन सहाब साबगा सदर आफ इडिया इखबार एसाईयो इखबाल हुसैन मौजूद थे प्रोग्राम का असल मकस्द नबी करीम सलिल्लाहु अलिह वालिह सिल्म की तालिमात और उनके तिजारत के उसलों पर रोशनी डाली गए इस प्रोग्राम में खबातिन वो हज़रात की कसिर्देदात मौजूद थी सिर्द से कुछ ऐसे वाकियात को तराश करें जो बाप और फित्री हो जिसमें कुछ अजीव पहरे को लास्मन हो और खिस्ता कोई उस मुदालिए सिर्द का माहित मकस्द होता है लेकि कुछे मामों में कि यहां के लोग शरीख हैं उनकी सबे उससे बुलंद है वो यह सिर्द सबोई के लिए लजद समाहात के लिए और बाफियात को सुछ कर जूबने के लिए नहीं बलकि वो इसके आई इसका कपुछ अब ताला ऐसे हो जिससे हमारे लिए जिन्दकी में रोश्टी में रहा हमाई के लिए में और आप जिस पोजिशन में हो बहा हमें रहा हमाई की जरुवत है आप अब बुजबाय हैं तो आपकी जरुवत है नगरे ज़िए जरुवाद है तलाश किलें की लजब कर्झी का कतिकार के से हुआ इसे शहोर थे विसना तहर दिया और आप अपने अस्वार पुता खराद के साथ कैसा परता हो जिए करते थे संगारेडी के इसलामिक सेंटर में इदारा अदब इसलामी की जानब से रियासती मुशायरे का इतमाम किया गया था जिसमें कई मारूफ शोरा ने शिर्कत की इस मुशायरे की निजामत फयाज अली सिकंदर सकंदर के चानफ मुशायरे के supernatural मुशायरे के अदारा अदब इसलामी संगारेडी ने उन्जाम तिये इस मुशायरे में अल-अमेन मौडल स्कूल के मासूम तालिब इल्म अब्दुल सलाब ने अपनी अशार से सब का धियान अपनी जानी खेंच लिया मुझे जाना तरिक लाने की भालिदी का सबाई है आपनी जाना अधिक लिए का धियान वाल में हम उस ब्चाय बेठें मस्रख की खाल में जिदाने कि तरहा ही ज़ने का निगो कारवा स्लांप तेरे। मैं अकर इस मिहां बरी की बात करते हैं। इस दो जारे आश्माईश है। इस दो जार्माईश है। आप कित्या की जुश्टर्य पर्लो। व्हुरह ते रहा है लिखना हादसा। तूं आप अपोपनी सोर्षÄ पंदिस्ट कादो सेघ्ट परखके सिनिमागर दिल्सार पंद समय तरों को दर बलता दूपपै सामकहुं घुश्एेजर घुश्ए शामका सेख्कुत हने हैं शामक कादो शागर करते नहीं और समय जो को भुभर मेरे नोकिया और एरेक्जन ने पील को ऐलान किया है कि उन्होंने भारत में सबसे बड़े 5G नेटवर्क्स रिलाइंस जियो के साथ एक मौहिदा किया है नोकिया ने कहा है कि उसे रिलाइंस जियो ने एक बड़े सप्लायर के तौर पर मुल्क भर में अपने वसी एर स्केल पोर्टफोलियो 5G से आलाद के लिए रैंट मनतखब किया है दरियसना एरेक्जन ने कहा है कि उसने भारत में 5G से शुरू करने के लिए जियो के साथ एक तवील मुदती स्ट्राटेजिक 5G मौहिदा किया है आकाश अमबानी चेर्मेंट जियो रिलाइस ने एक बयान में कहा हमें भारत में 5G से की ताइनाती के लिए नोकिया के साथ शिराकददारी करने पर खुशी है जियो अपने तमाम सारिफिन के ताजूर्बे को बढ़ाने के लिए जदीद तरीन नेटवर्क टेकनोलोजीस में मुसलसल सरमाय कारी करने के लिए पूर आजम है उत्तर प्रदेश पूलिस ने बदायों जिले के मुसा जाग इलाके के गाउं में एक मसनुई दूद बनाने वाली फैक्टरी का परदा फाश किया है और एक सो लिटर से ज्यादा मसनुई दूद बरामत किया है इस दूद को वाशिंग पाउडर, रिफाइंड, ओईल वगएरा इस्तिमाल करके तयार किया गया है पूलिस ने कहा के फैक्टरी के माली को गिरफतार कर लिया गया है और उसके खिलाद FSO की शिकायत पर IPC के मुतालख दफाद के तहर मुख़मा दर्च किया गया है हुकाम के मताबिक ये फैक्टरी एक मकान के अंदर चल रही थी और इसका मालिक मुलहका इलाखों में कई दुकानों को दूद सप्लाई कर रहा था उधर फूर्ड सेफटी टीम ने इलाखे के मुक्तलिब दुकानों से नमूने भी एकटे करके टेस्ट के लिए लिबारिटरी भिज़वा दिये है सुप्रिम कोट ने साफियों के ग्रूप की जानब से दायर की गए अर्जी पर नोटिस जारे किया है जिसमें डिजिटल आलाद की तलाशी लेने हैं और उन्हीं जब्त करने के मामले पर रहनुमा हिदाया जारे करने का मुतालिबा किया है सुप्रिम कोट ने इस अर्जी को ऐसी ही दूसरी अर्जीयों के साथ मुनसलिक किया है गुजरात हुकुमतनी सुप्रिम कोट में एक खलफ नामा दाखिल करते हुए बिल्कीस बानों के ग्यारा खुसूरवारों को माफी देने की अपने फैसले का दिफा करते हुए कहा कि ये माफी की पॉलिसी के तहट उनको माफी इसलिए दी गए क्योंकि उन्होंने 14 साल खैथ की सजा पूरी कर ली थी और उनका रवया अच्छा पाया गया हुकुमत की जानिब से कहा गया कि तीसरी पार्टी इस मामले में मुकदमा दर्ज नहीं कर सकती तो भाशीनी अरीका इस केस से कोई तालुख नहीं है ताहम इस मामले पर मंगल को दोबारा समात होगी गुजराग के वडोद्रा में कौमी शाहरा पर एक बस और ट्रक में तसादम के नतीजे में चार अफराद की मौके पर ही मौत हो गई ये खौफनाक हारेसा मंगल की सुब वडोडरा की कापूरा इपुल पर पेश आया एनी शाहिदिन का कहना है कि हारेसा उस वक पेश आया जब एक लगजरी बस ने हाईवे पर एक ट्रक को ओवर्टेक करने की कोशिश की हारेसे में हलाक होने वाले और जख्मियों को साया जी हॉस्पिटल मंतखल किया गया पुलिस ने बताया कि हारेसे का शिकार बस राजिस्तान के भिलवारा से मुंबई जा रही थी देहली फसादाप के मुल्जिम और जी एन यू के साबिक तालिब इल्म अमर कालिद की दरुपास्त जमानत पर देहली हाई कोट आज अपना फैसला सुनाएगा देहली हाई कोट ने 9 सितंबर को इस मामले में अपना फैसला महफूस रखा था खाबल और जी देहली पोलिस ने जमानत के दरुपास्त की मुखालिफत करते हुए कहा था कि अमर और उनके साथी देहली को जाम करना चाहते हैं पूलिस नी जे सी सी के वाटसेप ग्रूप की चैट अदालत में पेश की जिसमें कहा गया कि हम जामिया के हैं देहली का पईया जाम कर देंगे अदालत ने फरिखीन के दलायल सुनने के बाद फैसला महफूज कर लिया एक साइस पॉलिसी मामले में पेर को सी बी आई ने देहली के नाइब वजिर आला मनी सी सोडिया से 9 घंटे तक पूझ गुझ की सी बी आई के जानिब से सी सोडिया को पूझ गुझ के लिए तलब किया गया पूझगुच के बाद मीडिया से बात करते हुए मनीसी सोटिया ने कहा कि आज मैं CBI गया और दिखा कि वहां घोटाले का कोई मामला नहीं है सारा केस जाली हैं मैं जानता हूं कि केस फर्जी है और आज CBI में 9 घंटे की पूझगुच के दोरान मैं समझ गया कि पूरा केस किस तरहा फर्जी है उतर प्रदिश हकुमत ने रियास्ते मुलाजमین और पेंशनर्स को दिवाली का तोफ़ा देते हुए महंगाई भत्ता और महंगाई रिलीव की शरा में 4 पिसद इजाफे का ऐलान किया है वजिरियाला योगी आरिदियानात ने पीर की राज ट्विट करके ये इतला दी इसी ट्विट में एक और एहम ऐलान करते हुए वजिरियाला ने कहा कि माली साल 2021-2022 के लिए हर मुलाजम को 6908 रुपए का बोनस देने का फैसला किया गया है ख्यार रहे कि मरकजी हुकूमत ने हाल ही में मरकजी मुलाजमीन के डिये में 4 पिसद इजाफा किया था इसके बाद कई दूसरी रियास्तों ने भी अपने मुलाजमीन के लिए इसी तरह के ऐलानात किये है उत्राकंट में केदरनात के खरीब आज याद्रियों को ले जाने वाला हेलिकॉप्टर गिर कर तबाह हो गया जिसके नतीजे में एक पॉइलिट समीट 6 अफराद हलाग हो गये हुकाम ने तजदिक करते हुए कहा कि अब तक 6 नाशे निकाली जा चुकी है उन्होंने बताया कि रेस्क्यू आउपरेशन अभी जा रही है शेहर एधरबाद के लाके लंगर हाउस में एक खौफनाक सड़क हारिसा पेशा पेशाया जिसमें एक 20 साला नौजवान हलाग हो गया तफसिलात के मताबिक मासब टैंक फसलांसर के रहने वाले 20 साला इलियास यूसुफ और उनका दोस्त अतापूर से महधी पत्नम की सिम्ट जा रहे थे किया गया हादिसी के फौरी बात लंगर हाउस पुलीस मौका वारेदात पर पहुंच कर लौरी ड्राइवर को गिरफतार कर लिया गया और एक मुख़दमा दर्सकर के तहकीखात की जा रही है और अब आखिर में एक नजर हैडलाइंस पर वाशिंग पाउडर और रिफाइंड ओइल से दूद बनाने वाली फैक्टरी का परदा फाश फैक्टरी मालिक किरफतार डिजिटल आलाग की तलाशी और जबती के मामले पर साहपियों की अरजी सुप्रीम कोर्ट ने जारी किया नोटिस गुजरात हुकुमत का सुप्रीम कोर्ट में हलप नावा बिल्खी इस बानों के मुझरमों को उनके अच्छे सुलूक की वज़े से माफी दी गई बीबीन नियूज में फिलहाल इतना ही ताज़तरीन अपडेट्स के लिए देखते रहिए बीबीन नियूज बीबीन चानल के वीवर्स के लिए एक एहम इतला अब बीबीन चानल का टेलिकास्ट भारत भर में हो रहा है हमारे व्यूज भारत में कहीं भी टीवी पर आप बीबीन चानल देख सकते हैं स्क्रीन पर बीबीन चानल की टेलिकास्ट डीटेल्स दस्तियाब हैं इसके अलावा भारत भर में किसी भी एरिया में अगर आप बीबीन चानल देखना चाहते हैं तो आप अपने cable operator को इसके लिए कह सकते हैं आपकी demand पर वो जरूर BBN channel टेलिकास्ट करेंगे क्योंकि BBN एक free to air channel है इसके लिए आपको सिर्फ हमारे दिये गए number पर cable operator से call या whatsapp पर message करवाना है हम आपके cable operator तक BBN channel पहुचा देंगे जिससे वो आपके area में टेलिकास्ट कर सकते हैं इसके लिए channel की हमारी पूरी team लगातार कांग कर रही है ताके आप तक BBN channel को पहुचाया जाए इसके अलावा BBN channel को भारत भर में reporters की जरूरत है अगर आप सहाफी हैं और BBN channel से जुणना चाहते हैं तो आप भी दिये गए नमबर पर रब्ध कर सकते हैं